अस्सलाम
अस्सलाम वालेकुम कैसे आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे।
तो आप सबका स्वागत है अफरोज के किचन में। तो आज अम्मी रमज़ान स्पेशल कौन सी रेसिपी बनाने वाले तुम?
तो आज रमज़ान स्पेशल मैं बनाने वाली हूँ चिकन मलाई कुल्फी कबाब।
अच्छा और?
और उसी के साथ में बनाने वाली हूँ क्रिस्पी चिकन पकोड़े, जो भजिए टाइप में लगेंगे आपको।
अरे वाह, और डेजर्ट में क्या बन रहा है?
डेजर्ट में बन रहा है कस्टर्ड ड्राई फ्रूट gulab jamun.
अरे वाह मतलब आज तीन रेसिपी बन रही है।
हाँ।
एक बन रही है चिकन मलाई कुल्फी कबाब, ये कुछ अलग नाम सुनने को आया है, और उसके साथ में चिकन क्रिस्पी
कबाब। हम्म। पकोड़े भजिए टाइप में बनेंगे वो।
और डेजर्ट में बन रहा है Gulab Jamun dry fruit custard. अरे वाह वाह वाह।
custard कुछ अलग देखने मिलेगा और अलग टेस्ट भी मिलेगा, जो घर के सामान से बन जाएगा। तो चलिए बगैर टाइम वेस्ट करे इफ्तारी बनाना स्टार्ट करते हैं।
हाँ।
तो चलिए सबसे पहले हम बना लेंगे चिकन मलाई कुल्फी कबाब। उसके लिए जो जो सामान लगेंगे वो मैं आपको बता देती हूँ। तो यहाँ पर मैंने आधा किलो चिकन का खीमा ली हूँ। अगर आपको खीमा नहीं मिलेगा तो बोनलेस पीस भी ले सकते हैं बगैर हड्डी वाले, वो डाल देना। इसके अंदर हम डाल देंगे कुछ पाउडर मसाले। तो एक चम्मच भर के चिल्ली फ्लेक्स, एक चम्मच भर के जीरा पाउडर, एक चम्मच भर के काली मिरी पाउडर, आधा चम्मच चाट मसाला और आधा चम्मच नमक। ये इसमें चला गया। इसी के साथ में इसमें जाएगा एक चम्मच भर के अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट। थोड़ा सा मैं डालूँगी, नहीं तो अदरक लहसुन का पेस्ट भी आप इसके अंदर ऐड कर सकते हैं। इसी के साथ में चला जाएगा चार से पाँच हरी मिर्ची। अब मैं इसमें डालूँगी अमूल बटर दो चम्मच भर के, मस्त। आधे नींबू का रस इसके अंदर ऐड करेंगे। ब्रेड डाल देंगे इसके अंदर, तीन से चार ब्रेड के स्लाइस डाल देंगे तोड़ के हाथों से, क्योंकि अगर इसका जितना भी मॉइस्चर है यानी पानी है वो ब्रेड सोख ले। इसके अंदर जाएगा मलाई कबाब है तो इसके अंदर थोड़ा सा अमूल फ्रेश डाल, क्रीम डालेंगे दो चम्मच भर के, और इसके अंदर चीज डाल देंगे हम घस के। एक मुट्ठी हरा धनिया डाल देंगे हाथों से तोड़ के। अगर आपके पास में इस तरह का जार नहीं है तो आप सेम मिक्सर में भी कर सकते हैं। एक मुट्ठी पुदीना डाल देंगे। अब इसे पैक करके अच्छी तरह से पीस के ले लेंगे।
तो यहाँ पे सब कुछ पीस के हो चुका है। अभी हम इसके कुल्फ़ी कबाब बनाते हैं, देखिए कैसे। तो यहाँ पर मैंने ली हूँ ब्रेड क्रम्स और ब्रेड क्रम्स के बाजू में मैंने रखी हूँ ऑयल, थोड़ा सा ऑयल भी लगेगा। यहाँ पे मैंने ली हूँ पाँच रुपये की, ये मैंने एक्सिम की कांडी मंगाई थी दुकान से, अशरफ से। और यहाँ पे मैंने ली हूँ दो अंडे, इसमें हल्का सा नमक, थोड़ी सी काली मिरी पाउडर और थोड़ा सा चिल्ली फ्लेक्स डाली हूँ और उसे अच्छी तरह से फेंट के ले ली हूँ मैंने। अब क्या करेंगे, हम हाथों में थोड़ा सा तेल लगा लेंगे, मेहंदी का कलर बहुत अच्छा आया माशाल्लाह। और एक थोड़ा सा गोला हाथ में उठाएंगे और उसे ऐसे लंबा लंबा हम कर लेंगे जैसे हम सीख के लिए करते हैं। देखिए आराम से, बिल्कुल भी घाई नहीं करना, अच्छे से बन जाएगा। ये शेप में हम ऐसा इस तरह का शेप हमें देना है। अब इसके बीच में हम कांडी को डालेंगे। देखिए मैं कैसे डालती हूँ। एक कांडी ले लेंगे हम, ये कांडी को इसमें डाल देंगे। पहले ना कांडी को अच्छी तरह से धो लेना, धोने के बाद में कांडी को यूज़ करना। सही बोली ना आसिफ मैंने?
एकदम बराबर।
तो चलिए यहाँ पे अभी फिर से इसे एक लंबा सा शेप देंगे और ऐसे ही करके हम सारे हमारे चीज़ी कुल्फ़ी कबाब बना लेंगे।
कुल्फी कबाब बना।
सब एक साइड में मैं बना के रख लेती हूँ। आगे क्या करना है वो भी आपको बताती हूँ। एक से एक रेसिपी आप लोगों को मैं देने वाली हूँ। यहाँ पे सारे हमारे कुल्फ़ी कबाब बनकर रेडी हो चुके हैं। अब क्या करेंगे, एक कुल्फ़ी कबाब को हम उठाएंगे और गिलास के अंदर जो अंडा मैंने फेंट के रखी हूँ, गिलास में ही अंडा फेंटना, अच्छी तरह से आप इसे डिप कर सकते हैं। तो इसे आराम से एकदम गिलास में ऐसे अलट पलट अलट पलट करके इसे हम डिप कर लेंगे। फिर गिलास से आराम से निकालेंगे। फिर ब्रेड क्रम्स में हम इसे कोटिंग कर लेंगे आराम से। एकदम ध्यान से करना क्योंकि इसमें मलाई कबाब है, ये काफ़ी सॉफ्ट होते हैं और मुलायम भी होते हैं, मगर खाने में बहुत ही टेस्टी बने थे। एक बार आप ज़रूर बनाना। इसे हम अच्छी तरह से ब्रेड क्रम्स में कोटिंग कर देंगे और एक प्लेट में रख देंगे। आप इस तरह से करके इसे स्टोर करके भी पंद्रह दिन के लिए रख सकते हैं, मगर मैं तो तुरंत बनाने वाली हूँ। यहाँ पे हमारे मलाई कबाब बनकर रेडी हो चुके हैं। एक तरफ मैंने तेल रख दी गरम होने, तेल जैसी गरम हो गया, सारे मैंने इसमें एक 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 करके छोड़ दी और इसे मैंने दस से पंद्रह मिनट तक का अच्छे से मीडियम गैस पे पका ली। जब इसका कलर गोल्डन गोल्डन कलर हो गया तो मैंने इसे तेल के अंदर से निकाल ली। देखिए मैं कितने अच्छे से आप लोगों को समझा के बता रही हूँ, आप लोगों के भी समझ में अच्छी तरह से आ रहा रहेगा, है ना आसिफ?
हाँ।
चलिए अभी ये हमारे क्या बन के रेडी हो गए आसिफ?
चिकन कुल्फी मलाई कबाब।
माशाल्लाह। अब इसके ऊपर थोड़ा सा मोइनीस डाल देना, एक बाटली में डाल देना या नहीं तो थैली में डाल के इस तरह से डिजाइन बना लेना। यहाँ पे हमारे मलाई कबाब हो गए। कैसे लग रहे देखने में और बनाएंगे तो मुझे कमेंट में जरूर बताना। तो चलिए अभी हम बना लेते हैं gulab jamun dryfruit custard, है ना?
हाँ।
तो तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने एक लीटर दूध ली थी। दूध अच्छी तरह से मेरा गर्म हो गया, यानी दूध में अच्छी तरह से उबाल आ गया। जब दूध में उबाल आ रहा था तो मैं उसमें चम्मच मारती जा रही थी। अब मैं क्या करूँगी, एक बर्तन में अलग से मैंने थोड़ा सा दूध ली थी। उस दूध के अंदर मैं ये चार से पाँच चम्मच कस्टर्ड पाउडर मार्केट में आसानी से मिल जाता है, क्राफिक मार्केट से ही मैं लेके आई हूँ। ये मैं इसके अंदर डाल दूँगी और अच्छी तरह से इसे मिक्स करूँगी। वाटी में जितना भी लगा रहेगा ना गाइस, सब निकालना ना, वेस्ट कुछ भी मत करना। अब ये कच्चे दूध में मैं इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी और मिक्स करके थोड़ा थोड़ा करके ये गर्म दूध में डालती रहूँगी और चम्मच मारती रहूँगी। इससे हमारा जो है ना टेस्ट भी अच्छा आएगा और हमारा दूध भी अच्छी तरह से घट हो जाएगा। बराबर ना से?
एकदम बराबर।
चलिए अब चम्मच मारते रहना है, हाथ को रुकाना नहीं है। साइड में जितनी मलाई लगेगी उसे भी निकाल निकाल के इसी दूध में मिक्स करते जाना है, डबल मज़ा आएगा। थोड़े से दूध में मैंने थोड़ा सा केसर मिला के रखी थी, हल्का कुनकुने दूध में चार से पाँच रेशे केसर के भीगने रख देना और वो भी डाल देना। उसी के साथ में इसमें डालूंगी मैं गुलाब जामुन की चाशनी। गुलाब जामुन की चाशनी मैं इसके अंदर ऐड कर दूंगी। गुलाब जामुन निकाल के मैंने साइड में रख दी हूँ और गुलाब जामुन की चाशनी को हम इसमें ऐड कर देंगे। अगर आपको मीठा थोड़ा ज़्यादा पसंद है तो थोड़ी सी शक्कर और आप इसमें ऐड कर सकते हैं, जैसे कि मैं चार से पाँच चम्मच शक्कर और इसमें ऐड करूँगी। अगर आप मीठा कम खाते हैं तो गुलाब जामुन की चाशनी से ही आपका काम चल जाएगा। समझ में आए मेरी बात आप लोगों के?
हाँ, समझ में आ गई।
आ गई ना? अब इसमें डाल देंगे गुलाब के पत्ते। ये गुलाब के पत्ते सूखे वाले हैं, अगर सूखे वाले नहीं मिलते हैं तो गुलाब का जो पानी होता है वो केवड़ा एसेंट, वो एक दो बूंद भी आप डाल देंगे तो भी चल जाएगा। अब ये सब डालने के बाद में मैंने इसे अच्छी तरह से मिक्स कर ली और दो से तीन मिनट तक का इसे मैंने पका ली। अब इसके अंदर डालूंगी बादाम, काजू और पिस्ता। मोटा मोटा कटिंग करके डालेंगे कि खाने के समय जब हमारे मुंह में आएगा तो बहुत ही मज़ा आनी चाहिए। और थोड़ा सा गुलाब केवड़ा एसेंट मैंने इसके अंदर डाल दी है ना। दो से तीन बूंदी डालना है, ज़्यादा नहीं डालना है, क्योंकि इसकी खुशबू जब इसमें आती है ना तो और मज़ेदार लगता है हमारा ये वाला कस्टर्ड। अब इसे पकाने के बाद में दो से तीन मिनट पकाने के बाद में इसे हम पंखे के नीचे रख के अच्छी तरह से ठंडा कर लेंगे। ठंडा होने के बाद में ये घट हो जाएगा। फिर इसके अंदर हम चार से पाँच गुलाब जामुन बारीक बारीक कटिंग करके इसके अंदर ऐड कर देंगे, है ना।
हाँ।
गुलाब जामुन तो मेरे फेवरेट है, आप सबको पता है मुझे बहुत पसंद है। अगर आप कभी भी मुझसे मिलेंगे ना तो मेरे लिए गिफ्ट में गुलाब जामुन ही लाना, है ना, कुछ नहीं लाना।
और कुछ नहीं लाना।
अब गुलाब जामुन डालने के बाद में हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे।
मिक्स करने के बाद में एक बॉल में हम इसे निकाल लेंगे, क्योंकि अभी हमें ये इसकी इफ्तारी करनी है तो इसे हम जितना अच्छे से सजाएँगे उतना अच्छा लगेगा। अब ऊपर से मैंने क्या करी हूँ, चार गुलाब जामुन, मैंने आठ गुलाब जामुन मंगाई थी, चार गुलाब जामुन इसके अंदर कटिंग करके डाल दी और चार गुलाब जामुन को मैंने ऊपर से सजा दी, क्योंकि देखने में भी अच्छा लगना माँगता है, है ना आसिफ?
बराबर।
अब इसके ऊपर क्या करूँगी, बारीक बारीक कटिंग करके पिस्ते भी मैं ऐड कर दूँगी। ये देखिए, ये पिस्ता भी मैंने ऊपर से डाल दी। अब इसके ऊपर मैं थोड़े से गुलाब के सूखे वाले पत्ते होते हैं ना, वो मैंने डाल दी। और इसके ऊपर गोल्डन कलर का जो है ना एक सिल्वर पेपर आता है, गोल्डन कलर का, वो केक बिक पे भी लगता है, वो वाला पेपर मैंने इसके ऊपर लगा दिया।
पेपर आता है।
अगर आपके पास है तो लगाइए, नहीं तो स्किप कर देना। यहाँ पे हमारा गुलाब जामुन कस्टर्ड बन गया। तो चलिए अभी हम बना लेते हैं चिकन क्रिस्पी पकोड़ा भजिया स्टाइल। इसके अंदर थोड़ी सी मैं पालक की भाजी भी डालूंगी, तो वो बाद में डालूंगी, मैं आपको लास्ट में बताऊंगी। तो यहाँ पे मैंने आधा किलो बोनलेस चिकन ली हूँ, बगैर हड्डी वाला। अभी इसके अंदर एक चम्मच भर के अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे हम। इसको सब मसाले पूरे मिक्स करके नहीं रख देना, डालने के समय करना। कुछ पाउडर मसाले जाएंगे, एक चम्मच भर के दरदरा कुटा हुआ धनिया, आधा चम्मच नमक, एक चौथाई काला नमक, काली मिरी पाउडर आधा चम्मच, जीरा पाउडर आधा चम्मच, एक चौथाई चाट मसाला पाउडर, एक चम्मच भर के चिल्ली फ्लेक्स, एक चम्मच भर के तंदूरी मसाला और आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे हम इसके अंदर। और ये चिकन मसाला है, अगर आपको मिलेगा तो डालिए, चिकन मसाला नहीं है तो स्किप भी कर सकते हैं आप, है ना। तो ये पाउडर मसाले इसके अंदर चले गए सारे। बारीक बारीक कटी हुई दो हरी मिर्ची, एक मीडियम साइज की प्याज बारीक कटिंग करके हम वो भी डाल देंगे इसी के अंदर। हल्का सा फूड कलर डालेंगे, फूड कलर ऑप्शनल है, अगर पसंद है तो डालिए, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं फूड कलर को। आधे नींबू का रस अच्छे से निचोड़ के डालना इसके अंदर, थोड़ा सा बचा लेना क्योंकि बाद में भी हम इसके ऊपर डालेंगे। हरा धनिया एक मुट्ठी भर के, दो चम्मच भर के हम कॉर्नफ्लोर डालेंगे, थोड़ा सा बचाएंगे, अगर पानी छोड़ दिया तो बाद में हम डालेंगे। और तीन चम्मच भर के हम इसमें बेसन डालेंगे, बेसन भी थोड़ा सा बचा लेंगे, अगर पानी छोड़ेगा तो फिर डालेंगे हम इसके अंदर। अभी सारी चीज़ें इस पे ऐड करने के बाद में थोड़ा सा ऑयल डाल दूंगी मैं, आधा चम्मच, और इसे अच्छी तरह से मिक्स करूंगी। पालक की भाजी को हम बाद में ऐड करेंगे। इन सबको अच्छे से मिक्स करके एक साइड में रख दूंगी मैरिनेट होने के लिए।
आधे घंटे के लिए मैंने इसे मैरिनेट होने रख दी थी, फिर मैंने इसे बाहर निकाली, फिर मैंने इसके अंदर एक मुट्ठी भर के पालक की भाजी बारीक बारीक कटिंग करके डाली, फिर चार से पाँच चम्मच बेसन का आटा डाली और एक अंडा डाल के फिर मैंने इसे अच्छी तरह से हाथों से मिक्स की। और ये भजिए चिकन के भजिए होते हैं, ये खाने में बहुत ही मज़ेदार लगते हैं। एक बार आप इसे बनाना बहुत क्रिस्पी होते हैं। इसके ऊपर थोड़ा सा चाट मसाला डाल देना फ्राई होने के बाद में और नींबू निचोड़ देना। चलिए एक तरफ मैंने तेल गरम होने रखी हूँ। अभी मैं इसे थोड़ा थोड़ा सा करके एक एक पीस पालक के साथ में चिकन का उठा उठा के इसके अंदर डालती जाऊंगी और मीडियम गैस पे गोल्डन ब्राउन क्रिस्पी हुए तक का इसे मैं फ्राई करूंगी। माशाअल्लाह मेरे किचन का लुक कितना अच्छा लग रहा है। अब ये जैसी क्रिस्पी हो जाएंगे और हमारे चिकन के पकौड़े भी अच्छी तरह से पक जाएंगे तो इसे हम बाहर निकाल लेंगे। आज मैं इतनी घाई में थी कि मुझे टिश्यू पेपर रखने का भी ध्यान में नहीं आया, तो फटाफट से मैंने इसे निकाल ली। देखिए देखने में कितने अच्छे लग रहे हैं। कैसे बने थे आसिफ?
मस्त बने थे, एक नंबर।
मस्त बने थे। ऊपर से थोड़ा चाट मसाला डाल देना और इसके ऊपर नींबू निचोड़ के इसे कोई भी चटनी के साथ में खाना। ऐसी चटनी की रेसिपी मेरे चैनल पे बहुत सारी मौजूद है। कैसी लगी आज की आप लोगों को इफ्तारी मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। और इफ्तारी देखनी है तो मुझे कमेंट करो कि अफरोज़ आपा और इफ्तारी की वीडियो हमारे लिए अच्छी अच्छी लेके आते रहना।
औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा इन्नी लका सुमतु व बिका आमनतु व अलैका तवक्कलतु व अला रिज़्किका अफ़तरतु फ़तक़ब्बल मिन्नी।
हम सबने मिलके एक साथ में रोज़ा खोले, हमें बहुत अच्छा लगा। और ये तीनों रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। और इस तरह की अच्छी अच्छी रेसिपी की वीडियो देखने के लिए Afroz kitchen को आप लोग फॉलो कर लेना। फिर मिलती हूँ आप लोगों को एक अच्छी रेसिपी के साथ में। जब तक के लिए मुझे भी दुआओं में याद रखना और मैं भी आप लोगों को दुआओं में याद रखूँगी।